गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कल अपन ने SST सब्जेक्ट के चौदह अध्यायों का अध्ययन कर लिया था और आज चलते हैं अपन अगले अध्याय की ओर। इससे पहले स्टूडेंट्स मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो आज का अपना जो अध्याय है वो जाति, धर्म और लैंगिक मसले से संबंधित है। इस चैप्टर से कुल चार अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। एक वस्तुनिष्ठ होगा, एक अति लघुत्तरात्मक होगा और एक लघुत्तरात्मक होगा। निम्न में से किस देश में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी का स्तर बहुत ऊंचा है? तो इसमें चारों ऑप्शन जो हैं दिए हुए हैं। पहला है नॉर्वे, दूसरा स्वीडन, तीसरा फिनलैंड, चौथा है उपयुक्त सभी। तो इसमें तीनों देशों में ही महिलाओं का स्तर बहुत ऊंचा है, इसलिए द ऑप्शन इसमें राइट है। अगला क्वेश्चन है, भारत में जनगणना कितने वर्ष पश्चात होती है? तो भारत में प्रत्येक दस वर्ष पश्चात जनगणना होती है, तो इसमें आंसर आ जाएगा दस वर्ष। निम्नलिखित में से किस देश ने किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में अंगीकार नहीं किया? तो इसका उत्तर है भारत। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस समाज सुधारक ने जातिगत भेदभाव से मुक्त समाज व्यवस्था बनाने की बात की और उसके लिए काम भी किया? तो इसमें ज्योतिबा फुले, महात्मा गांधी, डॉक्टर अंबेडकर तीनों ही थे, इसलिए इसका आंसर है द उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में समरूप समाज पाया जाता है? तो इसका उत्तर है स्वीडन। स्वीडन में समरूप समाज पाया जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, एक विचारधारा जो अधिकारों एवं अवसरों के मामले में स्त्री व पुरुष को बराबर मानती है वह है, तो वह विचारधारा होती है नारीवादी। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विभाजन अधिकांशतः आधारित होता है, तो वह जन्म पर आधारित होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्षेत्र की संसद में महिलाओं का प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है? तो इसका उत्तर है नॉर्डिक देश। अगला हमारा क्वेश्चन है, स्थानीय सरकारों में पंचायती राज में महिलाओं के लिए कितने पद आरक्षित किए गए हैं? तो इसका ऑप्शन है पहला एक चौथाई, दूसरा एक तिहाई, तीसरा आधे और चौथा दो तिहाई। तो इसका आंसर है एक तिहाई, मतलब तैतीस प्रतिशत।
अगला हमारा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है? पहला ऑप्शन है, ये धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करता है। दूसरा, यह एक धर्म को राजकीय धर्म बताता है। तीसरा, सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने की आज़ादी देता है। चौथा है, किसी धार्मिक समुदाय में सभी नागरिकों को बराबरी का अधिकार देता है। तो इसमें उत्तर है बी ऑप्शन, यह एक धर्म को राजकीय धर्म बताता है, यह कथन इसमें गलत है। अगला हमारा क्वेश्चन है, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय होता है। तो इसका उत्तर है बी ऑप्शन, समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई असमान भूमिकाएँ। अब चलते हैं अपन अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों की ओर। पहला प्रश्न है, समरूप समाज किन देशों में पाया जाता है? कोई दो नाम बताइए। तो जर्मनी और स्वीडन। अगला क्वेश्चन है, नारीवादी आंदोलन क्यों हुए? तो नारीवादी आंदोलन का होने का क्या कारण था, तो अपन देख लेते हैं। पुरुष एवं महिलाओं के असमान अधिकार एवं अवसरों के कारण, मतलब पुरुषों और महिलाओं को असमान तो अधिकार दिए गए, समानता का व्यवहार नहीं किया गया उनके साथ अधिकारों के मामले में, और अवसर भी उनको असमान मिले, इसलिए क्या हुआ, नारीवादी आंदोलन हुए। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक असमानता का कौन सा रूप प्रत्येक स्थान पर दिखाई देता है? तो इसका उत्तर है लैंगिक असमानता। अगला हमारा क्वेश्चन है, सामाजिक विभाजन अधिकांशतः किस पर आधारित होते हैं? तो ये जाति धर्म पर आधारित होते हैं। अगला क्वेश्चन है, विवाह, तलाक, उत्तराधिकार से संबंधित कानून क्या कहलाता है? तो वह है पारिवारिक कानून कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, महिलाओं को घरेलू उत्पीड़न से बचाने के लिए कोई एक तरीका सुझाइए। तो इसका उत्तर है घरेलू हिंसा अधिनियम एवं अन्य कानूनी नियमों की जानकारी देना। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत में विभिन्न समुदायों के बीच सांप्रदायिक सद्भावना बनाने का कोई एक तरीका सुझाइए। तो इसका उत्तर है बड़े सार्वजनिक हितों तथा धार्मिक मामलों में राज्य का हस्तक्षेप। अगला हमारा क्वेश्चन है, वर्ण व्यवस्था से आप क्या समझते हो? इसका उत्तर है जाति समूह के पदानुक्रम जिसमें एक जाति समूह के लोग सामाजिक पायदान में सबसे ऊपर रहेंगे और अन्य जाति समूह के लोग क्रमागत रूप से उसके नीचे रहेंगे, और यह वर्ण व्यवस्था कहलाती है।
अगला क्वेश्चन है, लैंगिक विभाजन से क्या अभिप्राय है? तो समाज द्वारा स्त्री और पुरुष की दी गई असमान भूमिकाएं ही क्या कहलाती है? लैंगिक विभाजन कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, यह कथन किसका है? तो यह कथन महात्मा गांधी का है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात महिला व पुरुष साक्षरता कितनी है? तो भारत में लिंगानुपात 2001 की जनगणना के अनुसार 943 था और पुरुष साक्षरता है बयासी पॉइंट एक चार प्रतिशत और महिला साक्षरता है पैंसठ पॉइंट चार छः प्रतिशत। अगला हमारा क्वेश्चन है, लिंग अनुपात का क्या अर्थ है? तो किसी क्षेत्र में 1000 लड़कों पर लड़कियों की जो संख्या होती है उसको क्या कहते हैं? लिंगानुपात कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, जातिवाद से क्या आशय है? जब राजनेता चुनावी लाभ के लिए जातिगत चेतना उकेर कर उसका लाभ उठाने का प्रयास करते हैं तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? जातिवाद कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सांप्रदायिक राजनीति का क्या अर्थ है? तो जब राजनीति में अन्य धर्मों की तुलना में एक धर्म की श्रेष्ठता दर्शाई जाती तो सांप्रदायिक राजनीति इसको कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम नारीवादी आंदोलन की शुरुआत किस देश से हुई? तो अमेरिका से हुई। अब चलते हैं अपन लघु उत्तरात्मक प्रश्नों की ओर। पहला क्वेश्चन है, नारीवादी आंदोलन से आप क्या समझते हो? तो महिलाओं के राजनीतिक तथा वैधानिक दर्जे को ऊंचा उठाने के लिए शिक्षा और रोजगार के अवसरों को बढ़ाने की मांग करने तथा उनके निजी व पारिवारिक जीवन में भी बराबरी की मांग करने वाले आंदोलन को क्या कहते हैं? नारीवादी आंदोलन कहते हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत में लैंगिक विषमता, लैंगिक विभाजन का अर्थ स्पष्ट करें। तो लैंगिक विभाजन से आज से पुरुषों एवं महिलाओं के मध्य कार्य का विभाजन करने से है। कुछ घरेलू कार्य केवल महिलाओं द्वारा किए जाते हैं, जबकि पुरुष कुछ विशेष प्रकार के कार्य करते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता के तीन लक्षणों का उल्लेख करें। तो पहला है, भारत के संविधान में किसी भी धर्म को विशेष दर्जा नहीं दिया गया है। दूसरा है, मौलिक अधिकारों में धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित प्रावधान हैं। और अगला है, भारतीय संविधान धर्म आधारित भेदभाव को निषेध करता है, मतलब धर्म आधारित किसी तरह का भेदभाव नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्ष राज्य से आप क्या समझते हैं? भारत में धर्मनिरपेक्ष मॉडल क्यों अपनाया?
तो इसका उत्तर है, धर्मनिरपेक्ष राज्य वह राज्य है जिसमें नागरिकों का कोई भी धर्म अपनाने की स्वतंत्रता होती है, मतलब नागरिकों को कोई भी धर्म अपनाने की छूट होती है, तथा किसी भी धर्म को कोई विशेष दर्जा भी नहीं दिया जाता है। सांप्रदायिकता हमारे देश के लोकतंत्र के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती रही है, चैलेंज रहा है हमारे देश के लिए। विभाजन के समय भारत पाकिस्तान में भयावह सांप्रदायिक दंगे हुए थे, उस समय दंगे हुए थे और हमारे संविधान निर्माता इस चुनौती के प्रति पूर्ण रूप से क्या थे, सचेत थे। इस कारण उन्होंने धर्मनिरपेक्ष शासन का मॉडल अपनाया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राजनीति में जातिवाद की समस्या का उल्लेख करें। तो भारतीय राजनीति में जाति के अनेक रूप दिखाई देते हैं, वो कौन कौन से हैं? उम्मीदवारों का चुनाव जातियों की संख्या के हिसाब से किया जाता है। दूसरा है, सरकार के गठन में जातियों को प्रतिनिधित्व देना। तीसरा है, जातिगत भावनाओं को भड़काकर वोट पाने की कोशिश की जाती है। और चौथा है, जातिगत गोलबंदी और निम्न जातियों में राजनीतिक चेतना का उदय। तो ये जातिवाद की समस्या है भारतीय राजनीति में। अगला क्वेश्चन है, भारत में महिलाओं को राजनीति में प्रतिनिधित्व देने की स्थिति पर अपने विचार व्यक्त करें। तो इसका उत्तर है, भारत में विधायिका में महिला प्रतिनिधित्व बहुत ही कम है। उदाहरण के लिए लोकसभा में लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या पहली बार 2019 में ही चौदह पॉइंट तीन छह फीसदी तक पहुंची है। राज्यों की विधानसभाओं में इसका प्रतिनिधित्व पाँच प्रतिशत से भी कम है। महिलाओं की राजनीति में भागीदारी बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका निर्वाचित संस्थाओं में महिलाओं के लिए कानूनी रूप से आरक्षण द्वारा तय कर देना चाहिए, मतलब इसमें भी आरक्षण दे देना चाहिए। अब चलते हैं अपन अगले चैप्टर की ओर। अगला चैप्टर है राजनीतिक दल। इससे कुल पांच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे, इसलिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एक वस्तुनिष्ठ होगा, एक रिक्त स्थान वाला होगा और एक अति लघुत्तरात्मक होगा। तीन प्रश्न तो ये पूछे जाएंगे एक एक नंबर के, और एक लघुत्तरात्मक शैली का प्रश्न पूछा जाएगा जो कि दो नंबर का होगा। तो पहले चलते हैं अपन वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की ओर। पहला प्रश्न है, 1980 में पुराने भारतीय जनसंघ को पुनर्जीवित करके किस दल का निर्माण किया गया? तो इसका उत्तर है भारतीय जनता पार्टी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है? तो इसका उत्तर है भारतीय जनता पार्टी। क्यों राष्ट्रीय जनता पार्टी, समाजवादी पार्टी और समता पार्टी ये राष्ट्रीय पार्टियां नहीं है, ये क्षेत्रीय पार्टियां हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व के सबसे पुराने राजनीतिक दलों में से एक है। तो इसका उत्तर है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस।
अगला क्वेश्चन है, एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में सबसे अलग दिखाई देने वाली संस्था है, तो इसका उत्तर है राजनीतिक दल। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से राजनीतिक दल का कार्य है, मतलब कौन सा कार्य राजनीतिक दल करता है? तो इसका उत्तर है उपयुक्त सभी, मतलब दल चुनाव लड़ते हैं, दल ही सरकार बनाते हैं और चलाते हैं, और दल अलग अलग नीतियों और कार्यक्रमों को मतदाताओं के समक्ष रखते हैं। तो ये तीनों ही ऑप्शन इसके सही हैं, इसलिए उत्तर हो जाएगा द उपयुक्त सभी। अगला हमारा क्वेश्चन है, इनमें से कौन बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक हैं? तो कांशी राम बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन तृणमूल कांग्रेस के संस्थापक हैं? तो इसका उत्तर है ममता बनर्जी। अगला हमारा क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना अठारह में हुई। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से जनमत निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो जनमत निर्माण की भूमिका में महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाता है? तो वो होते हैं राजनीतिक दल। अगला क्वेश्चन है, भारत में दलीय व्यवस्था है, तो भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी का मुख्य प्रेरक सिद्धांत क्या है? तो भारतीय जनता पार्टी का मुख्य प्रेरक सिद्धांत है सांस्कृतिक राष्ट्रवाद। अगला क्वेश्चन है, भारत में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मतलब सीपीआई का गठन कब हुआ? तो सीपीआई का गठन हुआ अट्ठारह सॉरी उन्नीस सौ पच्चीस में। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों में सुधार के लिए संविधान संशोधन किया गया है, तो वह किया गया है दल बदल रोकने के लिए। अब आते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति करने वाले प्रश्न। तो पहला है, लोकतंत्र में का बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है, तो किसका होता है लोकतंत्र में महत्वपूर्ण योगदान? तो लोकतंत्र में राजनीतिक दलों का बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है। दूसरा है, भारतीय चुनाव आयोग किन का पंजीकरण करता है? तो भारतीय चुनाव आयोग राजनीतिक दलों का पंजीकरण करता। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? तो यह 1980 में हुई। तो भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो यह अठारह सौ पचासी में हुई। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कोष्टक को पुनर्जीवित करके भारतीय जनता पार्टी का निर्माण हुआ। तो भारतीय जनसंघ को, इसमें क्या आ जाएगा? जनसंघ।
अगला हमारा क्वेश्चन है, राजनीतिक दल अलग अलग नीतियों और कार्यक्रमों को खालिस्तान के सामने रखते हैं। तो इसमें आ जाएगा मतदाताओं के सामने। किनके सामने रखते हैं? मतदाताओं के सामने रखते हैं। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, 2019 में हुए लोकसभा के चुनाव में खालिस्तान 303 सीटें जीतकर सबसे बड़े दल के रूप में उभरा। तो इसमें आ जाएगा भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी। अगला क्वेश्चन है, 2019 में लोकसभा के चुनाव में इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी को कितनी सीटें मिली? तो इसमें बावन सीटें मिली। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल किसी समाज के बुनियादी राजनीतिक खालिस्तान को दर्शाते हैं। तो इसका उत्तर है विभाजन, इसमें आ जाएगा विभाजन। अगला हमारा क्वेश्चन है, राजनीतिक दल के तीन प्रमुख अंग हैं, नेता, सक्रिय सदस्य और तीसरा आ जाएगा समर्थक, फॉलोअर, है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत में 2017 तक खालिस्तान दल राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है। तो इसका उत्तर आ जाएगा सात दल। अगला क्वेश्चन है, शिरोमणि अकाली दल का संबंध मुख्यतः कौन से राज्य से है? तो इस दल का मुख्य संबंध पंजाब राज्य से है, पंजाब का है। अगला है, समाजवादी पार्टी का संबंध मुख्यतः खालिस्तान राज्य से है। कौन से राज्य से है? तो यह है यूपी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को अपन यूपी भी कहते हैं, तो ये उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल लोकदल का संबंध मुख्यतः कौन से राज्य से है? तो यह है हरियाणा का है। तो इंडियन नेशनल लोकदल का संबंध मुख्यतः हरियाणा राज्य से है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय लोकदल का संबंध मुख्यतः कौन से राज्य से है? तो इसका उत्तर है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। और लास्ट का क्वेश्चन है, तेलुगु देशम पार्टी का संबंध मुख्यतः कौन से राज्य से है? तो इसका उत्तर है आंध्र प्रदेश। अब चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन है अति लघुत्तरात्मक प्रश्न। पहला है, राजनीतिक दलों को मान्यता, चुनाव चिन्ह आवंटन एवं पंजीकरण कौन करता है? तो ये चुनाव आयोग करता है। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल के प्रमुख अंग कौन कौन से हैं? तो राजनीतिक दल के प्रमुख अंग होते हैं नेता, दूसरा है सक्रिय सदस्य और तीसरे हैं अनुयायी या समर्थक।
अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल के कोई दो कार्य लिखिए। तो राजनीतिक दल के दो कार्य होते हैं, राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं और राजनीतिक दल सरकार बनाते हुए चलाते हैं। अगला प्रश्न है, राजनीतिक दलों में पक्षपात क्यों विकसित होते हैं? तो इसका उत्तर है, राजनीतिक दल समाज के किसी एक हिस्से से संबंधित होते हैं, इसलिए उनका नजरिया समाज के उस वर्ग अथवा समुदाय विशेष की ओर झुका होता है, इसलिए राजनीतिक दलों में पक्षपात विकसित होता है। अगला क्वेश्चन है, हमें राजनीतिक दलों की जरूरत क्यों पड़ती है? कोई एक कारण बताइए। तो राजनीतिक दलों के अभाव में सरकार निरंकुश हो जाती है, निरंकुश हो सकती है, इसलिए हमें राजनीतिक दलों की आवश्यकता पड़ती है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी का मुख्य सिद्धांत क्या है? तो भारत के प्राचीन संस्कृति और मूल्यों से प्रेरणा लेकर मजबूत और आधुनिक भारत बनाने का लक्ष्य भारतीय जनता पार्टी का मुख्य सिद्धांत है। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों में सुधार हेतु कोई दो सुझाव दीजिए। तो पहला सुझाव है, राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र की स्थापना होनी चाहिए। दूसरा है, चुनाव का खर्च सरकार वहन करे। अगला क्वेश्चन है, अधिकांश आम नागरिकों के लिए लोकतंत्र का क्या मतलब है? तो अधिकांश आम नागरिकों के लिए लोकतंत्र का मतलब राजनीतिक दल ही है। तो लोकतंत्र का क्या मतलब है? राजनीतिक दल। भारत में बहुदलीय व्यवस्था का उदय क्यों हुआ? क्योंकि दो तीन राजनीतिक दल इतने बड़े देश की समस्त सामाजिक एवं भौगोलिक विविधताओं को समेट पाने में असक्षम है, इसलिए भारत में बहुदलीय व्यवस्था का उदय हुआ। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र में राजनीतिक दल की क्या आवश्यकता है? तो इसका उत्तर है, लोकतंत्र में जवाबदेही या उत्तरदायी सरकार हेतु राजनीतिक दलों की आवश्यकता है। अगला क्वेश्चन है, एनडीए का पूरा नाम क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। अगला क्वेश्चन है, यूपीए का पूरा नाम क्या है? तो यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस यूपीए का पूरा नाम है। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है, लोगों का एक समूह है जो चुनाव लड़ने और सरकार में सत्ता संभालने के लिए एक साथ आते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें राजनीतिक दल कहा जाता है। अब चलते हैं अपन लघु उत्तरात्मक प्रश्नों की ओर। पहला प्रश्न है, हमारे देश के प्रांतीय दलों ने किस प्रकार संघवाद तथा लोकतंत्र को मजबूत बनाने में योगदान दिया है? इसका उत्तर है, हमारे देश में पिछले तीन दशकों से प्रांतीय दलों की संख्या व ताकत में वृद्धि हुई है। पहले इतने ताकतवर नहीं हुआ करते थे।
राज्यों में प्रांतीय दलों की स्थिति मजबूत होने के कारण राष्ट्रीय राजनीतिक दल इनके साथ गठबंधन बनाने के लिए बाध्य हुए हैं। सन उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी के पश्चात से लगभग प्रत्येक प्रांतीय दल को राष्ट्रीय स्तर पर बनने वाली गठबंधन सरकार में सम्मिलित होने का अवसर प्राप्त हुआ है। इससे हमारे देश में संघवाद और लोकतंत्र मजबूत हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भारत में राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय स्तर एवं क्षेत्रीय दलों की मान्यता के क्या मापदंड है? तो उत्तर है इसका राष्ट्रीय दल के बारे में देखो, यदि कोई दल लोकसभा चुनाव में पड़े कुल वोटों का अथवा चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में पड़े कुल वोटों का छह प्रतिशत प्राप्त करता है, मतलब लोकसभा चुनाव जब हो तो उसमें टोटल जितने वोट पड़ रहे हैं उनका छह प्रतिशत या फिर चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में पड़े कुल वोटों का छह प्रतिशत प्राप्त करता है और लोकसभा चुनाव में कम से कम चार सीटों पर जीत दर्ज करता है तो उसे राष्ट्रीय दल की मान्यता प्राप्त हो जाती है। कुल सात राष्ट्रीय दल हैं 2019 के अकॉर्डिंग ये आंकड़े हैं। और क्षेत्रीय दल होते हैं जब कोई पार्टी राज्य विधानसभा के चुनाव में, मतलब जो एमएलए के चुनाव होते हैं उनमें कुल मतों का छह प्रतिशत, टोटल जितने भी मत मत होते हैं, मतलब मत पड़ते हैं उनके छह प्रतिशत और कम से कम दो सीटों पर जीत दर्ज करे तो वो क्षेत्रीय दल में आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल जनमत एवं कानून निर्माण में किस प्रकार निर्णायक भूमिका निभाते हैं? तो जनमत निर्माण में राजनीतिक दल महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वे मुद्दों को उठाते हैं एवं उन पर बहस करते हैं। विभिन्न दलों के लाखों कार्यकर्ता देश भर में बिखरे होते हैं। कई बार क्या होता है, राजनीतिक दल लोगों की समस्याओं को लेकर आंदोलन भी करते हैं। सामान्यतया विभिन्न राजनीतिक दलों द्वारा रखी जाने वाली राय के आसपास ही समाज के लोगों की राय बनती चली जाती है। तो राजनीतिक दल जैसी राय देते हैं, समाज के लोग भी वैसी ही राय बनाने लगते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल कैसे सरकार बनाते हैं और चलाते हैं, इसकी अपने को व्याख्या करनी है। तो जब चुनाव समाप्त हो जाता है तो वह दल जिसे सर्वाधिक सीटें प्राप्त होती हैं उसे सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया जाता है। सरकार नीतियां व कार्यक्रमों का निर्माण करती है। ये निर्णय मंत्रियों द्वारा ही लागू किए जाते हैं। राजनीतिक दल नेताओं की नियुक्ति करते हैं, उन्हें राजनीति में प्रशिक्षित करते हैं और फिर दल के सिद्धांतों व कार्यक्रम के अनुसार फैसले करने के लिए उन्हें मंत्री बनाते हैं ताकि वे पार्टी की इच्छा के अनुसार सरकार चला सकें। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल कानून निर्माण में किस प्रकार निर्णायक भूमिका निभाते हैं? तो इसका उत्तर है, राजनीतिक दल देश के कानून निर्माण में निर्णायक भूमिका का निर्वाह करते हैं। कानून पर औपचारिक ढंग से बहस होती है और उन्हें विधायिका में पारित करवाना पड़ता है।
विधायिका दलों द्वारा ही बनाई जाती है, लेकिन विधायिका के अधिकांश सदस्य किसी न किसी दल के सदस्य होते हैं। इस कारण में अपने दल के नेता के निर्देश पर ही कानून निर्माण में अपनी भूमिका का निर्वाह करते हैं। दल का जो नेता कहता है वैसे ही वो उसके अकॉर्डिंग ही चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों में सुधार में कोई दो बिंदुओं का उल्लेख करें। तो पहला है, दल बदल पर रोक लगाने के संविधान संशोधन किया गया है। मतलब दल बदल पर रोक लगाने के लिए संविधान संशोधन किया गया है और वो है बावनवां संविधान संशोधन। दूसरा इसका बिंदु है, चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक उम्मीदवार द्वारा संपत्ति, अपराध व शिक्षा के संबंध में शपथ पत्र प्रस्तुत करना। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक दल के कोई चार कार्यों का उल्लेख करें। तो राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं, नीतियों और कार्यक्रमों को जनता के सामने रखते हैं और राजनीतिक दल सरकार बनाते हुए चलाते हैं, कानून निर्माण में निर्णायक भूमिका निभाते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में कितने प्रकार की दलीय व्यवस्था पाई जाती है? तो एक दलीय व्यवस्था, द्विदलीय व्यवस्था और बहुदलीय व्यवस्था, और भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। अगला अपना चैप्टर है लोकतंत्र के परिणाम। इससे कुल तीन अंक के प्रश्न पूछे जाएँगे। एक रिक्त स्थान वाला होगा जो एक अंक का होगा और एक लघु उत्तरात्मक प्रश्न होगा जो दो अंक का होगा। पहले चलते हैं अपन रिक्त स्थान की पूर्ति वाले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, लोकतंत्र में शासन की अंतिम शक्ति खालिस्तान के हाथों में होती है। तो इसका उत्तर है जनता। तो लोकतंत्र में शासन की अंतिम शक्ति जनता के हाथों में निहित होती है। दूसरा क्वेश्चन है, आर्थिक समृद्धि के मामलों में तानाशाही शासन व्यवस्था वाले देशों का रिकॉर्ड अच्छा है। तो इसका उत्तर हो जाएगा अच्छा। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान के अधिकार के तहत सरकारी कामकाज के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो सूचना के अधिकार के तहत। चौथा क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक सरकारों में फैसले लेने में तानाशाही की तुलना में खालिस्तान समय लगता है। तो इसका उत्तर है ज्यादा, ज्यादा समय लगता है। अगला क्वेश्चन है, गैर लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ आमतौर पर अपने अंदरूनी सामाजिक मतभेदों को खालिस्तान की कोशिश करती हैं। इसका उत्तर है दबाने की कोशिश करती हैं।
छठा है, लोकतांत्रिक व्यवस्था खालिस्तान समानता पर आधारित होती है। तो इसका उत्तर है राजनीतिक समानता पर। अगला क्वेश्चन है, शासन की वह व्यवस्था जिसमें शासन की शक्ति एक व्यक्ति के हाथों में हो, खालिस्तान शासन व्यवस्था कहलाती है। तो वह कहलाती है तानाशाही शासन व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है आठवां क्वेश्चन, व्यक्ति की खालिस्तान और खालिस्तान के मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्था किसी भी अन्य शासन प्रणाली से काफी आगे है। तो इसका पहले में आएगा गरिमा और दूसरे में आएगा दूसरे में आएगा आज़ादी। व्यक्ति की गरिमा और आज़ादी के मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्था किसी भी अन्य शासन प्रणाली से काफ़ी आगे है लोकतांत्रिक व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है, भारत के खालिस्तान प्रतिशत लोग मानते हैं कि सरकार की चाल ढाल पर उनके वोट का असर पड़ता है। तो इसमें 67% लोग मानते हैं कि सरकार की चाल ढाल पर उनके वोट का असर पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, वास्तविक जीवन में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं खालिस्तान असमानताओं को कम करने में ज़्यादा सफल नहीं हो पाई हैं। तो इसका उत्तर है आर्थिक असमानताओं को कम करने में ज़्यादा सफल नहीं हो पाई है। अगला क्वेश्चन है, सैद्धांतिक रूप में तो लोकतंत्र को अच्छा माना जाता है पर खालिस्तान में इसे इतना अच्छा नहीं माना जाता। तो इसका उत्तर आएगा, इसका उत्तर है व्यवहार। व्यवहार में इसे इतना अच्छा नहीं माना जाता। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान में इस बात की पक्की व्यवस्था होती है कि फैसले कुछ कायदे कानून के अनुसार होंगे। तो इसका उत्तर आएगा लोकतंत्र। लोकतंत्र में इस बात की पक्की व्यवस्था होती है कि फैसले कुछ कायदे कानून के अनुसार होंगे। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक अंतर विभाजन और टकरावों को संभालना निश्चित रूप से खालिस्तान व्यवस्थाओं का एक बहुत बड़ा गुण है। तो यह लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं का एक बहुत बड़ा गुण है। अगला हमारा क्वेश्चन है जो कि अंतिम है, वैध शासन व्यवस्था के मामले में खालिस्तान शासन व्यवस्था निश्चित रूप से अन्य शासनों से बेहतर है। तो इसमें आएगा लोकतांत्रिक। अब लघुत्तरात्मक प्रश्नों की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक सरकारें अन्य प्रकार की सरकारों से किस प्रकार बेहतर हैं? तो उत्तर है, निम्नलिखित कारणों से लोकतंत्र अन्य प्रकार की सरकारों से बेहतर है। लोकतंत्र नागरिकों के बीच समानता व व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है। लोकतंत्र निर्णय लेने की गुणवत्ता में सुधार करता है और लोकतंत्र प्रतिस्पर्धी रवैया भी विकसित करता है। लोकतंत्र जवाबदेह, उत्तरदायी और वैध सरकार प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र एक जवाबदेह, उत्तरदायी और वैध सरकार का निर्माण कैसे करता है? तो इसका उत्तर है, लोकतंत्र में निर्णय निर्माण में जनता की अप्रत्यक्ष भागीदारी होती है। जनता की भागीदारी होती है वो अप्रत्यक्ष रूप से होती है। निर्णय निर्धारित मानदंडों एवं प्रक्रिया के अनुसार किए जाते हैं जो निर्णयों को लोगों के लिए अधिक स्वीकार्य बनाते हैं। इसमें निष्पक्ष व नियमित चुनाव होते हैं तथा सूचनाओं को भी साझा किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, आर्थिक समृद्धि और विकास की दृष्टि से लोकतांत्रिक शासन का मूल्यांकन कीजिए। तो आर्थिक समृद्धि और विकास के मामले में विकसित देशों में तानाशाहियों का रिकॉर्ड अपेक्षाकृत बेहतर है, लेकिन तानाशाही वाले कम विकसित देशों और लोकतांत्रिक व्यवस्था वाले कम विकसित देशों के बीच का अंतर नगण्य सा है। इस मामले में लोकतांत्रिक देश तानाशाह वाले देशों में पिछड़े नहीं हैं। अगला क्वेश्चन है, वास्तविक जीवन में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं आर्थिक असमानताओं को कम करने के लिए अधिक सफल नहीं हो पाई हैं, तो इसको स्पष्ट करना है। उत्तर होगा इसका, लोकतांत्रिक व्यवस्था राजनीतिक समानता पर आधारित होती है, लेकिन लोकतंत्र में आर्थिक समानता की स्थापना नहीं हो पाती है। मुट्ठी भर धन कुबेर आय और संपत्ति में अपने अनुपात से ज़्यादा हिस्सा पाते हैं। समाज के सबसे निचले हिस्से के लोगों को जीवन बसर करने के लिए काफ़ी कम साधन मिलते हैं और बुनियादी ज़रूरतें पूरा करने में मुश्किल आती है। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र असफल रहा, कोई चार नकारात्मक परिणाम लिखिए। तो लोकतंत्र असफल रहता है तो उसके चार नकारात्मक परिणाम क्या होंगे? तो इसका उत्तर है, एक तो होगा भ्रष्टाचार, दूसरा होगा लोगों की आवश्यकताओं की ओर कम ध्यान देना, तीसरा है असमानता एवं गरीबी में वृद्धि, चौथा है आर्थिक समृद्धि एवं विकास की कमी। अगला क्वेश्चन है, पारदर्शिता का अर्थ बताते हुए लोकतंत्र में पारदर्शिता के लाभ लिखें। लोकतंत्र में फैसले नियम कानूनों के अनुसार होते हैं तथा नागरिकों को यह जानने का अधिकार होता है तथा उसके पास इसके साधन भी उपलब्ध हैं। इसे ही पारदर्शिता कहते हैं। मतलब नागरिकों को अपने अधिकार जानने का भी अधिकार होता है। और लोकतंत्र में पारदर्शिता से सरकार की लोगों के प्रति जवाबदेही बढ़ती है, सरकार द्वारा गलत फैसले लेने की संभावना कम रहती है और लोगों का विश्वास भी लोकतंत्र में बढ़ता है। पूरे विश्व में लोकतंत्र के विकास के विभिन्न तरीकों का वर्णन करें। तो पूरे विश्व में लोकतंत्र के विकास के तरीके निम्नलिखित हैं। दुनिया के लगभग सौ से अधिक देश लोकतांत्रिक व्यवस्था चलाने का दावा करते हैं। इनका औपचारिक संविधान है, चुनाव होते हैं, राजनीतिक दल है। विभिन्न देशों के आंदोलन के परिणाम स्वरूप लोकतांत्रिक व्यवस्था को अपनाया गया है। कुछ देशों के किसी विशेष समस्या के कारण में आंदोलन हुए, कुछ देशों ने सत्ता में जनता की भागीदारी के लिए इसको अपनाया। तो लोकतंत्र के विभिन्न तरीके हैं। अब चलते हैं अपन अगले चैप्टर की ओर। अगला चैप्टर है विकास। कुल अंक तीन, एक रिक्त स्थान वाला होगा इसमें और एक लघुत्तरात्मक प्रश्न होगा जो दो अंक का होगा। ये क्वेश्चन आप यहाँ से देख सकते हैं।
औसत आय को आय भी कहा जाता है। तो औसत आय को प्रति व्यक्ति आय भी कहा जाता है। एन एस एस ओ का पूरा नाम है, तो इसका पूरा नाम राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय है। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का कार्य द्वारा किया जाता है, तो केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसी वर्ष में पैदा हुए खालिस्तान जीवित बच्चों में से एक वर्ष की आयु से पहले मर जाने वाले बच्चों के अनुपात को शिशु मृत्यु दर कहा जाता है, तो इसमें आएंगे एक हजार जीवित बच्चे। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान और उससे अधिक आयु के लोगों में साक्षर जनसंख्या का अनुपात साक्षरता दर कहलाती है, तो इसके अंदर उत्तर आएगा सात वर्ष। अगला क्वेश्चन है, देश की कुल आय को कुल जनसंख्या से भाग देकर क्या निकाली जाती है, तो इसके अंदर उत्तर आएगा औसत आय या प्रति व्यक्ति आय। अगला क्वेश्चन है, कच्चा तेल खालिस्तान संसाधन है, तो इसके अंदर उत्तर आएगा गैर नवीकरणीय, गैर नवी नवीकरणीय। अगला क्वेश्चन है, भूमिगत जल संसाधन है, तो इसके अंदर उत्तर आएगा नवीकरणीय, भूमिगत जल नवीकरणीय संसाधन है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, खालिस्तान में गिरावट के परिणाम राष्ट्रीय और राज्य सीमाओं का ख्याल नहीं रखते, तो इसमें आएगा पर्यावरण में गिरावट के परिणाम। और लास्ट का है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें लोगों के आर्थिक स्तर में मात्रात्मक एवं गुणात्मक सुधार हो जिससे जीवन स्तर ऊंचा हो, तो इसमें आएगा विकास। अब चलते हैं अपन लघुत्तरात्मक प्रश्नों की ओर। विकास के लिए धारणीयता या सतत पोषणीय महत्वपूर्ण क्यों है, स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर है, विकास का वह स्तर जो भावी पीढ़ी पर बिना बोझ डाले प्राप्त किया जाता है सतत विकास अथवा धारणीय विकास कहलाता है। मतलब भावी पीढ़ी पर कोई बोझ नहीं गिनना चाहिए। तीव्र आर्थिक विकास से प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन से प्राकृतिक संसाधन समाप्त हो जाएंगे, जिससे भविष्य में सभी देशों का विकास खतरे में पड़ जाएगा। दूसरा है, तीव्र औद्योगिकरण से पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी को नुकसान पहुंचता है, जो प्रदूषण का कारण बनते हैं, भविष्य में प्राकृतिक संतुलन को बाधित करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत के लोगों द्वारा ऊर्जा के किन स्रोतों का प्रयोग किया जाता है, इसके भविष्य में क्या संभावनाएँ हो सकती हैं? तो इसका उत्तर है परंपरागत स्रोत, पहले ये देख लेते हैं, कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस और विद्युत। और गैर परंपरागत स्रोत हैं पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, बायोगैस, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा। ये आपको याद कर लेने हैं। अब अपन देखते हैं इसका सेकंड पार्ट, भविष्य में इनकी संभावनाएँ। तो बढ़ते जनसंख्या के दबाव एवं प्राकृतिक संसाधनों में निरंतर दोहन के कारण पेट्रोलियम एवं संबद्ध उत्पादों की मांग बढ़ेगी। पूर्ति कम होने के कारण इन उत्पादों के मूल्यों में निरंतर वृद्धि के कारण इनका आयात महँगा होगा। फलस्वरूप भुगतान असंतुलन की स्थिति पैदा होगी। अतः नए नए ऊर्जा स्रोतों को खोजना होगा तथा ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों पर निर्भरता बढ़ेगी। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक का महत्व बताइए। तो मानव विकास सूचकांक का महत्व निम्नलिखित है। यह देश के विकास के स्तर का संकेत देता है। इसके माध्यम से जीवन प्रत्याशा, साक्षरता एवं वास्तविक प्रति व्यक्ति आय की जानकारी मिलती है। और तीसरा बिंदु है, यह विभिन्न देशों में मानव विकास की दशा एवं दिशा को बतलाता है। मानव विकास की दशा भी बतलाता है और दिशा भी। अगला चैप्टर है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। ये सारे इकोनॉमिक्स से संबंधित चैप्टर चल रहे हैं। कुल अंक पाँच, महत्वपूर्ण पाठ है। तो इससे एक वस्तुनिष्ठ और एक अति लघुत्तरात्मक और एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा जाएगा जो तीन नंबर का होगा। तो सबसे पहले अपन चलते हैं वस्तुनिष्ठ क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन है, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन खालिस्तान क्षेत्र की गतिविधि है। तो ये प्राथमिक आएगा, इसमें कौन सा उत्तर आएगा? प्राथमिक। दूसरा क्वेश्चन है, किसी वर्ष में उत्पादित के मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। तो इसके अंदर उत्तर आएगा सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं। अगला हमारा क्वेश्चन है, तृतीय क्षेत्र को अन्य नाम से जाना जाता है। तो कृषि एवं सहायक क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र का उदाहरण है, तो इसका उत्तर है इस्पात बनाना। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक और निजी क्षेत्र खालिस्तान के आधार पर विभाजित है। तो इसके अंदर उत्तर आएगा, तो इसके अंदर उत्तर आएगा उद्यमों के स्वामित्व। और छठा क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि क्षेत्र के श्रमिकों में अधिकांशतः बेरोजगारी पाई जाती, तो इसके अंदर उत्तर आएगा अल्प बेरोजगारी। दूसरा सातवां क्वेश्चन है, स घ उ का पूरा नाम है, तो इसका है सकल घरेलू उत्पाद।
लास्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक क्षेत्र का उदाहरण है, तो इसके अंदर उत्तर आएगा डाक घर, क्योंकि ये निजी स्वामित्व वाले हैं और ये सार्वजनिक क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन है, अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न है, सकल घरेलू उत्पाद किसे कहते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। किसी देश के भीतर किसी विशेष वर्ग में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों का योग, तो सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों का योग क्या कहलाता है? सकल घरेलू उत्पाद। अगला क्वेश्चन है, बेरोजगारी किसे कहते हैं? तो जब प्रचलित मजदूरी पर काम करने के इच्छुक व सक्षम व्यक्तियों को कोई कार्य उपलब्ध नहीं हो तो ऐसी स्थिति क्या कहलाती है? बेरोजगारी कहलाती है। मतलब काम करने के इच्छुक लोग भी हैं, सक्षम भी हैं, लेकिन उनको कोई कार्य उपलब्ध नहीं होता है, तो क्या हो जाती है वहाँ? बेरोजगारी। अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक क्षेत्र से आप क्या समझते हैं? तो उत्पादन के साधनों पर सरकार का स्वामित्व हो, प्रबंधन भी सरकारी सरकारी करे एवं नियंत्रण भी हो उनका ही, तो ये सार्वजनिक क्षेत्र कहलाता है। मध्यवर्ती वस्तुएं किसे कहते हैं? वे उत्पादित उत्पादित वस्तुएं जिनका प्रयोग उत्पादक कच्चे माल के रूप में उत्पादन की प्रक्रिया में करता है अथवा उन्हें फिर से बेचने के लिए खरीदा जाता है। अगला क्वेश्चन है, संगठित क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? तो वे उद्यम अर्थात कार्य स्थान आते हैं जहां रोजगार की अवधि नियमित होती है, काम सुनिश्चित होता है और सरकारी नियमों व विनियमों का पालन किया जाता है, वो संगठित क्षेत्र कहलाते हैं। द्वितीय क्षेत्र की गतिविधि गतिविधियों के कोई दो उदाहरण दीजिए। तो इसमें प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली द्वारा अन्य रूपों में परिवर्तित किया जाता है, जैसे कपास से कपड़ा और दूसरा है गन्ने से चीनी। अगला क्वेश्चन है, तृतीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र क्यों कहा जाता है? क्योंकि तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत सभी सेवाओं वाले व्यवसाय सम्मिलित होते हैं, जैसे परिवहन, संचार, व्यापार, शिक्षा एवं स्वास्थ्य और प्रबंधन आदि। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मैं नरेगा का पूरा नाम लिखिए। तो इसका पूरा नाम है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005। अगला क्वेश्चन है, प्रच्छन्न या छिपी हुई बेरोजगारी किसे कहते हैं? जब किसी कार्य में आवश्यकता से अधिक व्यक्ति संलग्न रहते हैं तो उससे छिपी उसे छिपी हुई अथवा प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है। मतलब आवश्यकता से अधिक व्यक्ति उसमें संलग्न हो। इनमें कुछ लोगों में वहां से स्थानांतरित कर दिया जाए तो भी कुछ उत्पादन पर कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ेगा, मतलब आदमी वहां अधिशेष रहते हैं। अब है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। पहला है, असंगठित एवं संगठित क्षेत्र में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो असंगठित क्षेत्र से आज से उन छोटी मोटी एवं बिखरी इकाइयों से है जो अधिकांशतः राजकीय नियंत्रण से बाहर होती हैं, जबकि संगठित क्षेत्र उस उद्यम या कार्य के स्थान से है जहां रोजगार की अवधि नियमित होती है, सरकारी नियमों व विनियमों का पालन करना होता है।
असंगठित क्षेत्र में रोजगार की शर्तें अनियमित होती हैं, जबकि संगठित क्षेत्र में रोजगार की शर्तें क्या होती हैं? नियमित होती हैं। असंगठित क्षेत्र में श्रमिक दैनिक मजदूरी प्राप्त करते हैं, जबकि संगठित क्षेत्र में कर्मचारी व श्रमिक नियमित रूप से मासिक वेतन प्राप्त करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्रों का संक्षिप्त वर्णन करते हुए सोदाहरण बताइए कि तृतीय क्षेत्र अन्य क्षेत्रों से भिन्न कैसे हैं। तो अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र निम्नलिखित हैं। पहला है प्राथमिक क्षेत्र। जब हम प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करके किसी वस्तु का उत्पादन करते हैं तो इसे प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधियां कहा जाता है। प्राथमिक क्षेत्र को कृषि एवं सहायक क्षेत्र भी कहा जाता है। भारतीय अर्थव्यवस्था में रोजगार की दृष्टि से प्राथमिक क्षेत्र की भूमिका महत्वपूर्ण है। उदाहरण, गेहूं की खेती, मछली पालन, वनोपज वनोपज इकट्ठा करना, खानों से खनिजों का उत्खनन और पशुपालन इत्यादि। द्वितीय क्षेत्र, इस क्षेत्र के अंतर्गत वे क्रियाएं सम्मिलित होती हैं जिनमें प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रक्रिया के माध्यम से अन्य रूपों में परिवर्तित किया जाता है। इस क्षेत्र में वस्तुएं सीधे प्राकृतिक से उत्पादित नहीं होती हैं, बल्कि निर्मित की जाती हैं। इसलिए विनिर्माण की प्रक्रिया अपरिहार्य है। यह प्रक्रिया किसी कारखाने अथवा घर में संचालित की जा सकती है। मतलब घर में भी इसको संचालित किया जा सकता है या कारखाने में भी संचालित किया जा सकता है। इस क्षेत्र को औद्योगिक क्षेत्र भी कहा जाता है। अब इसके उदाहरण जो है वो है फर्नीचर उद्योग, कागज निर्माण उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, लोहा व इस्पात उद्योग, इंजीनियरिंग उद्योग आदि। और जो तृतीय क्षेत्र है वो देखिए, प्राथमिक एवं द्वितीय क्षेत्र के अंतर के अतिरिक्त अन्य समस्त गतिविधियों को तृतीय क्षेत्र में सम्मिलित किया जाता है। इसके अंतर्गत वे क्रियाएं आती हैं जो प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्रों के विकास में मदद करती हैं। ये गतिविधियां स्वतः वस्तुओं का उत्पादन नहीं करती हैं, बल्कि उत्पादन प्रक्रिया में सहयोग करती हैं। इस क्षेत्र में विभिन्न गतिविधियां वस्तुओं की बजाय सेवाओं का सृजन करती हैं, इसलिए इस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। उदाहरण देखिए इसके, अध्यापक हैं, डॉक्टर हैं, दूरसंचार है, शिक्षा है और रेलवे आदि। तृतीय क्षेत्र अन्य क्षेत्रों से भिन्न तथा एक दूसरे पर परस्पर निर्भर, जैसा कि उपयुक्त विवरण में बताया गया है कि प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र तथा तृतीय क्षेत्र में कौन कौन सी आर्थिक गतिविधियां संपन्न होती हैं। तो तृतीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें परिवहन, संचार, बीमा, बैंकिंग, भंडारण व व्यापार आदि से संबंधित सेवाएं प्रदान करता है। प्राथमिक एवं द्वितीय क्षेत्र वस्तुएं उत्पादित करते हैं, जबकि यह क्षेत्र मतलब तृतीय क्षेत्र अपने आप में कोई वस्तु उत्पादित न करके इन दोनों क्षेत्रों के विकास में क्या करता है, सहयोग करता है।
उदाहरण, इसके उदाहरण देखिए, प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्रों द्वारा उत्पादित वस्तुओं को थोक एवं खुदरा विक्रेताओं को बेचने के लिए ट्रैक्टर, ट्रकों एवं रेलगाड़ी द्वारा परिवहन की जरूरत पड़ती है। इन वस्तुओं को कभी-कभी गोदाम या शीतगृह में भंडारण की भी आवश्यकता होती है। इस प्रकार परिवहन, भंडारण, संचार एवं बैंकिंग प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्रों के विकास में सहायक एवं एक दूसरे पर परस्पर निर्भर होते हैं। अगला हमारा चैप्टर है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है और है मुद्रा एवं साख। इस चैप्टर से कुल पांच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे, एक वस्तुनिष्ठ और एक निबंधात्मक होगा जो कि चार नंबर का होगा। पहला क्वेश्चन है, स्वयं सहायता समूह का लाभ है, तो इसका उत्तर होगा उपयुक्त सभी, इसमें ये तीनों ही शामिल होंगे। दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में जो अनौपचारिक उधारदाता उधारदाता नहीं है वह है, तो इसके उत्तर आएगा सहकारी समिति। तीसरा क्वेश्चन है, कर्ज लेने के लिए कर्जदार निम्नलिखित में से किसका उपयोग गारंटी देने के लिए करता है, तो समर्थक ऋणाधार का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था ऋणों के औपचारिक स्रोतों की कार्य प्रणाली पर नजर रखती है, तो इसके अंदर उत्तर आएगा भारतीय रिजर्व बैंक। अगला क्वेश्चन है, स्वयं सहायता समूह का संबंध है, किससे संबंध है, तो इसके अंदर उत्तर आएगा ग्रामीण लोगों का समूह है जो ऋण के क्षेत्र में मिलकर काम करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, बैंक के कार्य हैं, तो बैंक के क्या क्या कार्य हैं, तो इसके अंदर उत्तर आएगा उपयुक्त सभी। जनता की जमाएं स्वीकार करता है, जनता को ऋण भी प्रदान करता है और जनता की जमा धन पर ब्याज देना तथा ऋण पर ब्याज लेना, ये सारे काम बैंक के। अंतिम क्वेश्चन है, ग्रामीण बैंक के संस्थापक एवं 2006 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति कौन थे, तो इसके अंदर उत्तर आएगा प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस। अब चलते हैं अपन निबंधात्मक प्रश्नों की ओर। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। तो आपने को टिप्पणी लिखनी है वस्तु विनिमय के दोष और मुद्रा के कार्य के ऊपर। पहले अपन वस्तु विनिमय के दोष को देख लेते हैं। आवश्यकताओं का दोहरा संयोग वस्तु विनिमय प्रणाली में देखने को मिलता है, परंतु वस्तु विनिमय प्रणाली में मुद्रा का उपयोग किए बिना वस्तु का विनिमय होता है। वस्तु विनिमय प्रणाली में ऐसे व्यक्ति को ढूंढता है जो उसके अतिरिक्त वस्तु लेकर उसे इच्छित वस्तु दे देवे। उदाहरण के लिए किसान गेहूं बेचकर जूते खरीदना चाहता है तो उसे ऐसा व्यक्ति ढूंढना पड़ेगा जो उससे गेहूं लेकर उसको जूते दे देवे। यह वस्तु विनिमय प्रणाली कठिनाई अर्थात दोष है। अतः मुद्रा आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की जरूरत को समाप्त कर देती है।
दूसरा है मुद्रा मूल्य, मुद्रा के बारे में। तो मुद्रा मूल्य के मापन का कार्य करती है। मुद्रा के रूप में विभिन्न वस्तुओं एवं सेवाओं के मूल्यों का निर्धारण निर्धारण किया जा सकता है। मुद्रा विनिमय का एक माध्यम है। यह आसानी से स्वीकार्य है। जिस व्यक्ति के पास मुद्रा होती है वह इसका विनिमय किसी भी वस्तु या सेवा खरीदने के लिए आसानी से कर सकता है। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति भुगतान मुद्रा के रूप में लेना पसंद करता है। उदाहरण, एक किसान बाजार में गेहूँ बेचकर घरेलू आवश्यकताओं की वस्तुएँ खरीदने के लिए गेहूँ से प्राप्त मुद्रा का प्रयोग करेगा, उसका उपयोग करेगा। अगला क्वेश्चन है, स्वयं सहायता समूह क्या है? स्वयं सहायता समूह की कार्यविधि को विस्तार से समझाइए। उत्तर होगा, स्वयं सहायता समूह गरीबों के लिए स्वपोषित वित्त व्यवस्था है। इसमें एक विचार ग्रामीण क्षेत्रों के गरीबों, विशेषकर महिलाओं को छोटे-छोटे स्वयं सहायता समूहों में संगठित करने एवं उनकी बचत पूंजी को एकत्रित करने पर आधारित है। स्वयं सहायता समूह में एक दूसरे के पड़ोसी पंद्रह से बीस सदस्य, मतलब एक दूसरे के पड़ोसी होते हैं और पंद्रह से बीस सदस्य होते हैं जो नियमित रूप से मिलते हैं तथा बचत करते हैं, जिसका उद्देश्य बचत पूंजी को एकत्रित कर अपने समूह के सदस्यों को कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध करवाना तथा प्रति व्यक्ति बचत अपनी क्षमता के अनुसार प्रति व्यक्ति आय के अनुसार करता है। एक या दो वर्ष के पश्चात एस एच जी समूह बैंक से ऋण लेने योग्य हो जाते हैं, जिसका उद्देश्य बैंकों द्वारा ऋण समूह के नाम पर दिया जाता है, जिसका सदस्यों को स्वरोजगार के अवसरों का सृजन करना है। इनकी सबसे बड़ी विशेषता महिलाओं को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाना तथा सामाजिक विषयों के प्रति चर्चा करते हुए एक समाज को एक नई दिशा प्रदान करना है। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत की अर्थव्यवस्था में बैंक किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, स्पष्ट कीजिए। तो भारत में भारतीय रिजर्व बैंक केंद्र सरकार की ओर से करेंसी नोट जारी करता है। मुद्रा के आधुनिक रूपों में करेंसी में कागज के नोट एवं सिक्कों को सम्मिलित किया गया है। बैंक के कार्य अथवा भारत की अर्थव्यवस्था में बैंकों की क्या भूमिका है, वो अपन देखते हैं। बैंक के कार्य, तो बैंक का कार्य है जमा राशि को स्वीकार करना। बैंक क्या करता है? जमा राशि को स्वीकार करता है। बैंक जनता से जमा स्वीकार करते हैं। लोग अपनी नकदी को सुविधा के लिए बैंकों के बचत जमा खाता, सावधि जमा खाता, चालू खाता आदि में जमा करते हैं। बैंक इन जमाओं पर ब्याज भी देता है। इस तरह लोगों का धन बैंक के पास क्या रहता है? सुरक्षित रहता है।
दूसरा है ऋण प्रदान करना। तो बैंक अपने पास जमा रकम का एक छोटा हिस्सा नकद के रूप में रखकर शेष राशि का ऋण जनता को उधार देते हैं, जो नकद कोषानुपात पर निर्भर करती है। मतलब उसके पास कितनी नकदी है उस पर निर्भर करता है, उसका कुछ अनुपात में ही वो ऋण जनता को देता है। अगला है पूंजी निर्माण। तो बैंक लोगों की बचतों को संग्रह करते हैं तथा उसे अन्य उत्पादक क्रियाओं में निवेश करते हैं। इस प्रकार बैंक देश में पूंजी निर्माण को प्रोत्साहित करते हैं तथा आर्थिक विकास की दर को तीव्र करते हैं। अब बैंक और क्या सुविधा देता है? वो देता है लॉकर सुविधा। बैंक लोगों को अपनी मूल्यवान वस्तुएं, महत्वपूर्ण कागजातों को सुरक्षित रखने के लिए लॉकर सुविधा देता है। उपयुक्त कार्यों के आधार पर बैंक भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास में मील का पत्थर साबित हुए हैं। अगला हमारा चैप्टर है वैश्वीकरण एवं भारतीय अर्थव्यवस्था। यह है अपना 21वां अध्याय है। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय है। इससे अपने को कुल 5 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। एक वस्तुनिष्ठ होगा, एक रिक्त स्थान वाला होगा, एक अति लघुत्तरात्मक होगा और एक लघुत्तरात्मक प्रश्न होगा जो 2 नंबर का होगा। तो आइए चलते हैं अपन प्रश्नों की ओर। पहला प्रश्न है, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया है। तो इसके अंदर आएगा वैश्वीकरण। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण और प्रतिस्पर्धा के दबाव में सबसे अधिक प्रभावित कौन हुए हैं? तो इसके अंदर उत्तर आएगा श्रमिक प्रभावित हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, विदेशी व्यापार किनके मध्य होता है? तो ये दो देशों के मध्य होता है। अगला क्वेश्चन है, एक ऐसा संगठन जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है, तो इसका उत्तर है विश्व व्यापार संगठन। वैश्वीकरण से सर्वाधिक लाभान्वित हुए हैं, तो इसके अंदर उत्तर आएगा धनी व्यक्ति के, धनी वर्ग के उपभोक्ता, जो धनी लोग हैं वो। फोर्ड मोटर्स कंपनी किस देश की बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो इसके अंदर उत्तर आएगा अमेरिका। अब अपन चलते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति वाले क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को खाली स्थान निवेश कहते हैं। तो इसका अंदर उत्तर आएगा विदेशी निवेश। विदेशी निवेश। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान में तीव्र उन्नति ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित किया है? तो इसके अंदर है तकनीकी। क्या आएगा? तकनीकी में तीव्र उन्नति ने। अगला क्वेश्चन है, परिसंपत्तियों की खरीद में व्यय की गई मुद्रा क्या कहलाती है? तो निवेश कहलाती है। क्या कहलाती है? निवेश। अगला क्वेश्चन है, सरकार द्वारा व्यापार से अवरोधों अथवा प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है उदारीकरण। क्या कहलाती है? उदारीकरण कहलाती है। अगला हमारा क्वेश्चन है, खालिस्तान का मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के तौर तरीकों को सरल बनाना है। तो इसका उत्तर आएगा विश्व व्यापार संगठन का मुख्य उद्देश्य। अगला क्वेश्चन है, भारत की बहुराष्ट्रीय कंपनी रेनबैक्सी का संबंध किस चीज के उत्पादन से है? तो इसका उत्तर है दवाइयां। ये दवाइयां बनाती है। क्या बनाती है? दवाइयां। अगला अधि अति लघुत्तरात्मक प्रश्न की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत में कार्यरत दो बहुराष्ट्रीय कंपनियों के नाम बताइए। तो एक है हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड, दूसरी है कोका कोला। अगला क्वेश्चन है, विदेशी निवेश किसे कहा जाता है? तो बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को विदेशी निवेश कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण किसे कहते हैं? तो विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? वैश्वीकरण कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय कंपनी किसे कहते हैं? तो वह कंपनी जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती है, क्या कहलाती है? बहुराष्ट्रीय कंपनी कहलाती है। मतलब एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण और उसका मालिकाना हक भी रखती है। अगला क्वेश्चन है, निवेश क्या है? तो परिसंपत्तियों जैसे भूमि, भवन, मशीन व अन्य उपकरणों की खरीद में व्यय की मुद्रा को क्या कहा जाता है? निवेश कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, व्यापार अवरोधक से क्या अभिप्राय है? तो विदेशों से होने वाले आयात पर लगने वाले प्रतिबंध व्यापार अवरोधक कहलाते हैं। आयात पर लगने वाले जो प्रतिबंध है वो, जैसे आयात कर है, कोटा है। अगला क्वेश्चन है लघु उत्तरात्मक प्रश्न, भारत में वैश्वीकरण के किन्हीं दो प्रभावों को समझाइए। तो वैश्वीकरण में भारतीय उत्पादकों को वस्तुओं और सेवाओं के अनेक विकल्प मिले, तब भारतीय उपभोक्ताओं को कम कीमत पर उच्च गुणवत्ता वाली वस्तुओं की प्राप्ति होती है।
उपभोक्ता को विश्व स्तरीय वस्तुएं एवं सेवाएं उपलब्ध हुई हैं। वैश्वीकरण के फलस्वरूप भारत में विदेशी निवेश बढ़ा है, जिससे देश में उत्पादन एवं रोजगार में वृद्धि हुई है। अगला क्वेश्चन है, भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। तो पहला है विदेशी निवेश में वृद्धि हुई है। भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों के कारण विदेशी निवेश में क्या हुई है? वृद्धि हुई है। इससे उद्योगों की स्थापना हुई, जिससे निवेश भी बढ़ा है। दूसरा है नवीन तकनीक का आगमन। ये कंपनियां नवीन तकनीकों का प्रयोग करती हैं, जिससे श्रम व समय दोनों की क्या होती है? बचत होती है। अगला है रोजगार में वृद्धि। नए उद्योगों की स्थापना से युवाओं को रोजगार के नवीन अवसर मिलते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, वैश्वीकरण में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की भूमिका को बताइए। तो इसकी क्या भूमिका है? दूरसंचार सुविधाएं, टेलीफोन, मोबाइल, फैक्स आदि का विश्व भर में एक दूसरे से संपर्क करने, सूचनाओं को तत्काल प्राप्त करने तथा संवाद करने में प्रयोग किया जाता है। दूसरा है, कंप्यूटरों ने भी वैश्वीकरण की गति प्रदान की है, मतलब वैश्वीकरण को गति प्रदान की है। जीवन के लगभग प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटरों का प्रवेश हो गया है। इंटरनेट से स्थितियां बिल्कुल बदल गई है। संपूर्ण विश्व की जानकारी अपन घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। ये इंटरनेट है, इंटरसेट नहीं है। अब चलते हैं अपन अगले चैप्टर की ओर, जो कि है उपभोक्ता अधिकार। दो अंक का एक प्रश्न पूछा जाएगा, जो कि लघु उत्तरात्मक श्रेणी का प्रश्न होगा। पहला क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो उपभोक्ता को उनके अधिकारों एवं कर्तव्यों की जानकारी हेतु। दूसरा है उपभोक्ताओं के हितों का संरक्षण करने के लिए। तीसरा है उत्पादकों को उनकी गुणवत्ता युक्त वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु। चौथा है उत्पादकों व विक्रेताओं द्वारा खाद्य पदार्थों एवं खाद्य तेल में मिलावट को रोकने हेतु। और पांचवा है व्यापारियों द्वारा की जाने वाली जमाखोरी व कालाबाजारी को रोकने हेतु। अगला हमारा प्रश्न है, बाजार में उपभोक्ता शोषण के तीन प्रकार बताइए। तो पहला है दुकानदारों द्वारा उपभोक्ता से अधिक कीमत वसूल करना, मतलब उपभोक्ता से अधिक कीमत वसूल करते हैं दुकानदार, तो ये भी एक प्रकार का शोषण है। दूसरा है उसको कम वजन देना, मतलब तोल में कम देना, उपभोक्ता को तोल में कम देते हैं तो वो भी क्या हो जाता है, शोषण है। तीसरा है उपभोक्ताओं को घटिया या पुरानी वस्तु देना। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ताओं को प्राप्त कोई दो अधिकारों का उल्लेख करें। तो पहला है सूचना पाने का अधिकार। उपभोक्ता उत्पाद की किस्म, मात्रा, कीमत, उत्पादन तिथि इत्यादि की जानकारी प्राप्त करने का अधिकार है। दूसरा है क्षतिपूर्ति निवारण का अधिकार। प्रत्येक उपभोक्ता को सुने जाने का अधिकार प्राप्त है ताकि वे उत्पादकों से क्षतिपूर्ति प्राप्त कर सकें।
अगला क्वेश्चन है, एक उपभोक्ता को बाजार से वस्तु खरीदते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? कोई दो बताइए। तो पहला है वस्तु अथवा सेवा की कीमत, उत्पादन की तिथि, समाप्ति तिथि, कंपनी का नाम पता, ट्रेडमार्क आदि के संबंध में पूरी जानकारी अपने को लेनी चाहिए। दूसरा है अपने को वस्तु खरीदने पर विक्रेता से उसका बिल अवश्य ले लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता को शोषण से बचाने के उपाय बताइए। तो इसके तीन उपाय हैं। उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों के बारे में जानकारी देनी चाहिए, उपभोक्ता संगठनों संगठनों द्वारा लोगों को जागरूक बनाया जाना चाहिए और उपभोक्ता अधिनियमों द्वारा सही क्रियान्वयन किया जाए, मतलब उपभोक्ता अधिनियमों का सही क्रियान्वयन किया जाए। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण परिषद के दो कार्य बताइए। तो यह परिषद उपभोक्ताओं के संरक्षण का कार्य करती है और यह उपभोक्ताओं को मार्गदर्शन भी करती है कि वे कैसे उपभोक्ता अदालत में मुकदमा दर्ज करवाएं।